हाँ जी नमस्कार दोस्तों मैं वाक्षिजाखड और आपका मेरे पाउस्ट्रोक ट्रेक्टर्स चैनल में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों तो दोस्तों आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं डूज फार एटी प्रोफिलाइन एग्रोलेक्स का और मैं आपको इसके बारे मे वर बेककेजर तक इसका फरंट बैट है ये देखिए आप थेखेख़ते हैं बडी स्टाइलिस ऐरो डाइनेमिक इसकी शेप दी गही है और sentence दीकर और घ्ि एटी एचपीДа में आ रहा है दोस्तों येथ येवी में किसे एल्स डिलाइक्पेश इरोडारीस गही है और बोल बाइक और है तुट का जो पॉलर दिया गया है और कापी फ़्याँ ट्राउंड खीर देर के दोस्तों यह देखिए वह और सिप्ट है वह एड्जस्टेब्ध आदेश्टों साइड में भूंसक्ति यह जो यह देखिए अध्यर व्यू देखिए दोस्तों और इजी स्ट करेंग विल के साथ आ रहा ही है आपको और बीडियो देख रही है दोस्तो और दोस्तो इसके अंदर 10 forward 10 reverse 15 forward 15 reverse dual system दिया गया है और इसमें जो dual PTO है वो 540, 740, 1000 RBM पर आप चला सकते हैं इसका और इसकी lift capacity है वो है 22100 से 3000 तक lift capacity है दोस्तों इसकी और जो पिछे के tire दिया गया है वो 1628, 1639 के tire दिया गया है पिछे गया है और यह देखिये lift capacity है इसकी 3000 kg तक है दोस्तों डाइस साथे 2200 से 3000 किजी तक और यह देखिये distributor दिया गया है यह पिछे इन्होंने machine लगा रखी है यह कटाही के लिए है जुआर की कटाही के लिए और जैसे वो मक्के की कटाही के लिए यह machine है वो इन्होंने fit कर रखिया है ट्रेक्टर के पिछे काफी बड़ी machine है दोस्तों जोकी और इसके पिछले रिम है उनमें weight दिया गया दोस्तों और वो weight है इसका 13 किजी का weight है एक साइड का तो टोटल वेट इसका उच्छा सिकेजी वेट दिया गए है पिच्छे के टाइरों जो रिम है हेवी डुटी उन में तो दोस्तो बड़ा स्टाइलिस्ट एक्टर है यह देखिए तोटल में आपको परवाजिता हूँ यह देखिए दूल एक्टिव पावर स्टेरिंग के तेन ने व्रवर्ड और 11 डिवर्स घियर चार ग्र के साथ इसमें जो लिश्ट केपिसिटी मैंब्ध को बता की डिंगर के साथ जबले गिंब टरेखिए दूंड एगी है। पिछे इसके इंदर चार डिस्ट्रीटर पॉइंट है तो काफी बड़ा ट्रेक्ट है दोस्तों देखने में और वैसे भी इसकी जो HP है वो असी HP स्रेनी में आ रहा है तो काफी बड़ा है और ये पिछे इन्होंने इंपलिमेंट जोड रखा है तो दोस्तों अगर हमारी झानिवाद झानिवाद